हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? आई होप सभी लोग ठीक होंगे। और आज हम लोग फिर एक नए टॉपिक के साथ आ गए हैं और टॉपिक का नेम है B M W. B M W कोई कार नहीं है, बी एम डब्ल्यू का मीन्स है BIO MEDICAL WASTE MANAGEMENT, ठीक है। और स्टार्ट करने से पहले लाइक शेयर सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो बी एम डब्ल्यू की डेफिनेशन क्या होती है? Waste that produce during diagnosis of human and animal, time of vaccination and treatment, any research activity is called BMW. Definition का मतलब है कि इसकी परिभाषा क्या होती है, यानी BIO MEDICAL WASTE MANAGEMENT है वो क्या होता है। ये एक इस टाइप का वेस्ट होता है जो कब प्रोड्यूस होता है, अगर कोई भी ह्यूमन या जो एनिमल्स है अगर उनका डायग्नोसिस कर रहे हैं या फिर, उम, उनका कोई वैक्सीनेशन के टाइम या फिर उनके ट्रीटमेंट के टाइम, अ, या कोई, अ, रिसर्च एक्टिविटी, अ, के ड्यूरिंग अगर वेस्ट प्रोड्यूस होता है तो उसको क्या बोला जाता है, बी एम डब्ल्यू, यानी कि BIO MEDICAL WASTE MANAGEMENT। BMW is harmful for staff, public health, patient and environment. Main production source hospital. Uh, BMW है वो किसके लिए सबसे ज़्यादा हार्मफुल होता है? जो स्टाफ होता है, अ, जो पब्लिक हेल्थ है उसके ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल इफेक्ट डालता है, पेशेंट, अ, इन्वायरमेंट एंड इनका जो मेन प्रोडक्शन सोर्स होता है, यानी ये, अ, जो बी एम डब्ल्यू होता है, BIO MEDICAL WASTE MANAGEMENT है, अ, इसका मेन प्रोडक्शन सोर्स कौन सा है? सबसे ज़्यादा ये हॉस्पिटल की जो लेबोरेटरी होती है वहाँ से प्रोड्यूस होता है, वो बहुत ज़्यादा हार्मफुल बी एम डब्ल्यू होता है। अब हम इसके क्लासिफिकेशन की बात करते हैं तो classification of BIO MEDICAL WASTE MANAGEMENT, तो कितने टाइप का वेस्ट होता है, जैसे कि फर्स्ट आता है इन्फेक्शियस वेस्ट। अ, इन्फेक्शियस, अ, जो वेस्ट होता है वो, अ, इन्फेक्शन को कोज करता है। पैथोलॉजिकल वेस्ट, पैथो से रिलेटेड जो वेस्ट है। अ, शार्प वेस्ट, ये तो तुम्हें पता है, जैसे नीडल है, जितने भी ग्लासवेयर होते हैं उस टाइप के स्लाइड्स हैं, ठीक है। नेक्स्ट फोर्थ आता है pharmaceutical waste, uh, genotoxic waste, chemical waste, radioactive waste, uh, waste with high metal, pressurise वे कंटेंट्स। तो ये बहुत सारे नाइन सीरीज में ये वेस्ट प्रोड्यूस होते हैं और ये डिफरेंट डिफरेंट क्लासिफिकेशन इनका किया गया है। नेक्स्ट आता है प्रोसेस ऑफ बायोमेडिकल वेस्ट, यानी बायोमेडिकल वेस्ट को मैनेजमेंट करने की प्रोसेस क्या होती है। फर्स्ट आता है इसके अंदर वेस्ट कलेक्शन एंड सेग्रीगेशन। सबसे पहले क्या करते हैं, जो वेस्ट होता है उसका कलेक्शन करते हैं, यानी उसको इकट्ठा करते हैं, एंड आफ्टर, आफ्टर दैट उसका सेग्रीगेशन यानी उसको अलग करते हैं। जैसे ही वेस्ट को कलेक्ट कर लिया, आफ्टर दैट उसको अलग-अलग करेंगे कि ये, ये हेजार्डस है, ये नॉन हेजार्डस है, इस टाइप से।
सेकेंड आता है स्टोरेज एंड ट्रांसपोर्टेशन इसका स्टोरेज करेंगे आफ्टर that and फिर इसको ट्रांसपोर्ट करेंगे। थर्ड वन आता है ट्रीटमेंट एंड डिस्पोजल इसके बाद में इसका ट्रीटमेंट करेंगे और फिर इसको डिस्पोज कर दिया जाता है। अब इसका जो फ़र्स्ट पार्ट होता है वो वेस्ट कलेक्शन एंड सेग्रीगेशन किस टाइप से किया जाता है? Waste collection their production place and hospital laboratory. क्या होता है, जितना भी वेस्ट को कलेक्ट किया जाता है वो कहाँ से किया जाता है? इनका जो प्रोडक्शन का प्लेस प्लेस होता है, जहाँ से ये प्रोड्यूस होता है उसी प्लेस से जो वेस्ट होता है उसको कलेक्ट किया जाता है। मेनली ये जो हॉस्पिटल की लेबोरेटरीज है वहाँ पे प्रोड्यूस होता है तो वहाँ से इसको क्या किया जाता है, कलेक्ट किया जाता है। ये दो टाइप से होता है, जैसे फ़र्स्ट आता है हेजार्डस वेस्ट जो काफ़ी ज़्यादा डेंजरस होता है या हार्मफुल होता है। नेक्स्ट आता है नॉन हेजार्डस वेस्ट जो इतना ज़्यादा मतलब हेजार्डस से थोड़ा कम हार्मफुल होता है। On the basis of above segregate them. अब इन जैसे हेजार्डस और नॉन हेजार्डस के वेस्ट है उसके बेसिस के ऊपर हम लोग इसको अलग अलग कर सकते हैं और फिर इनको जो पॉलीबैग्स होते हैं उनके अंदर डाल दिया जाता है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग ये पॉलीबैग्स कितने टाइप्स के होते हैं, इनका डिफरेंट डिफरेंट कलर होता है, तो उनके बारे में बताएँगे। तब तक के, के लिए बाय बाय, टेक केयर।